नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Yk Adda 23 पर। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं ए आई आई रिक्रूटमेंट 2023 जूनियर और सीनियर असिस्टेंट पदों पर निकली है भर्ती। करिए आवेदन इस तारीख से। असिस्टेंट प्रोफेसर और सीनियर असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है और आवेदन प्रक्रिया 27 दिसंबर 2023 से शुरू हो-, होगी और जबकि आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि 26 जनवरी 2024 तक। रिक्तियों का विवरण इस प्रकार है। इस भर्ती अभियान का लक्ष्य 119 रिक्तियों को भरना है, जिसमें 73 रिक्तियां जूनियर असिस्टेंट की और 2 जूनियर असिस्टेंट कार्यालय एनआई के लिए और 25 रिक्तियां असिस्टेंट प्रोफेसर की है और सीनियर असिस्टेंट की 19 रिक्तियां हैं। आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा 18 से 30 वर्ष और आयु की गणना 20 दिसंबर 2023 से की जाएगी। आवेदन शुल्क एक हज़ार रुपये देना होगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, भूतपूर्व सैनिक, बेंच मेकर, दिव्यांग व्यक्तियों के लिए शुल्क में छूट। Central bank of India CBI सफाई कर्मचारी, उप कर्मचारी रिक्ति के लिए आवेदन आमंत्रित करता है। यहाँ पर सेंट्रल बैंक में भर्ती आई है। महत्वपूर्ण तिथियाँ। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि 20 दिसंबर है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 9 जनवरी। आवेदन शुल्क भुगतान की 20 दिसंबर से शुरू और आवेदन शुल्क भुगतान की अंतिम तिथि 9 जनवरी। प्री प्रैक्टिस प्रशिक्षण के लिए प्रवेश पत्र 2024 और प्री एग्जाम ट्रेनिंग तिथि जनवरी 2024 में। ऑनलाइन परीक्षा फरवरी में होगी और ऑनलाइन परीक्षा के लिए कॉल लेटर फरवरी में ही जारी किया। आयु सीमा की बात करें तो 31 मार्च 2023 तक आयु 18 वर्ष और अधिकतम 26 वर्ष होनी चाहिए और नियमानुसार आयु में छूट भी दी जाएगी। योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों को 10वीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। रिक्तियाँ इस प्रकार से है। पद सफाई कर्मचारी, उप कर्मचारी, कुल रिक्तियाँ चार सौ चौरासी हैं। झारखंड पुलिस भर्ती 2023 में 4919 कांस्टेबल के पदों पर भर्ती आई है। झारखंड कांस्टेबल प्रतियोगी परीक्षा 2023 के लिए आधिकारिक सूचना जारी कर दी गई है। आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए निर्देश दिए गए हैं। आवेदन शुल्क सौ रुपये और एस सी एस टी उम्मीदवारों के लिए पचास रुपये। भुगतान का प्रकार ऑनलाइन रहेगा। अधिसूचना जारी 20 दिसंबर 2023 से होगी। ऑनलाइन आवेदन की आरंभ तिथि जो है 15 जनवरी 2024 से आवेदन भरने शुरू हो जाएंगे और आवेदन की अंतिम तिथि 14 फरवरी तक आपको आवेदन करने हैं और शुल्क भुगतान की अंतिम तिथि भी 16 फरवरी रहेगी। फोटो और हस्ताक्षर अपलोड करने की तिथि 18 फरवरी। आवेदन में संशोधन 20 से 22 फरवरी के बाद बा-, बीच किया जा सकता है।
आयु न्यूनतम आयु अट्ठारह वर्ष और अधिकतम पच्चीस, ओबीसी के लिए सत्ताईस, महिला उम्मीदवार के लिए अट्ठाईस, एससी एसटी पुरुष के लिए तीस वर्ष होनी चाहिए। योग्यता किसी मान्यता प्राप्त भारतीय बोर्ड से मैट्रिक व दसवीं कक्षा पास होना चाहिए। कुल रिक्तियां हैं चार हज़ार एक सौ, चार हज़ार नौ सौ उन्नीस। नेक्स्ट न्यूज है, तदर्थ शिक्षकों को मिला है सोलह महीने का वेतन। प्रतापगढ़ सोलह महीने से नौकरी व वेतन की मांग को लेकर लड़ाई लड़ रहे तदर्थ शिक्षकों के लिए राहत भरी खबर है। जिले के 513 तदर्थ शिक्षकों में से 200 से ज़्यादा का वेतन बुधवार को बैंक के खाते में पहुंच गया। वेतन मिलने की खुशी का इजहार कर रहे सभी अभ्यर्थी, लेकिन कई शिक्षक ऐसे भी हैं जिनका वेतन नहीं आया है। वेतन न आने पर शिक्षकों ने शिक्षक नेताओं व अधिकारियों से बात की तो पता चला कि ग्रांट खत्म होने की वजह से उनका रुका हुआ वेतन नहीं आया है। अगले सप्ताह ग्रांट आने पर उनका वेतन भी जारी कर दिया जाएगा। ऐसे में उन्हें राहत की सांस ली। बता दें कि तदर्थ शिक्षकों को 16 महीने का वेतन एक साथ दिया गया है। यह वेतन जुलाई 2022 से नवंबर 2023 तक दिया गया। टीजीटी और पीजीटी 2021 की वेटिंग लिस्ट जारी हो चुकी है। सेकंड वेटिंग लिस्ट जारी कर दी गई है और जो अभ्यर्थी सेकंड लिस्ट में हैं वे अपने डॉक्यूमेंट्स सहित प्रयागराज पहुंचे। ओके साथियों, फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय भारती।